Hello guys, welcome back to my channel Sabi Styles 1। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये ब्यूटीफुल सा abaya जो कि ट्रेंड पे चल रहा है आजकल। इसको बनाना बहुत ही आसान है, तो वीडियो को एंड तक देखिए, कहीं भी स्किप ना करिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ 3.5 मीटर हैवी जॉर्जेट फैब्रिक। तो मैंने यहाँ पे 4 फोल्ड किया हुआ है। ये टॉप पार्ट है, फ्रंट एंड बैक दोनों है। मैंने यहाँ पे लेंथ लिया है 16 और विड्थ मैंने लिया है 11.5 इंच। शोल्डर्स मैंने 9 लिए हैं, आर्म होल 9। तो शोल्डर जो ले रहे हैं हम, आर्म होल भी सेम लेना है। तो मैं यहाँ पे गोलाई दे रही हूँ। तो कट कर लेते हैं इसको। मैं फ्रंट का पार्ट निकाल रही हूँ, ये फ्रंट पार्ट है। इसको हम डीप देंगे 1 इंच। नेक विड्थ मैं ले रही हूँ 3 इंचेस और डीप ले रही हूँ 5 इंचेस। हम इसको कट कर लेते हैं। मैं फ्रंट साइड ओपन कर रही हूँ। मैं शोल्डर हाफ इंच डीप ले रही हूँ। यह है बॉटम पार्ट और इसकी लेंथ है 32 इंचेस और विड्थ है 17। बैक पार्ट को साइड रखती हूँ और फ्रंट पार्ट ओपन कर रही हूँ मैं। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है, इसको ओपन कर लेते हैं जैसे टॉप पार्ट को ओपन किया था। तो ये हमारे दो पार्ट हो गए फ्रंट के।
तो मैं यहाँ टॉप पार्ट ले रही हूँ फ्रंट का। तो अब हम इसको अटैच करेंगे। हमें प्लेट्स लेते हुए इस पर सिलाई लगानी है। तो हम इसको सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है ये। हमें सेम इसी तरीके से बैक पार्ट को भी सिलाई लगानी है। ऐसे ही हमें प्लेट्स देते हुए सिलाई लगानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम शोल्डर्स की सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए मैं दोनों पार्ट रख के शोल्डर्स पर सिलाई लगा रही हूँ। मैंने यहाँ पे स्लीव्स के लिए 4 फोल्ड किया हुआ है। स्लीव्स की लेंथ है 23 इंचेस और विड्थ है 10.5 इंचेस। आर्म होल हम लेंगे 3 इंचेस और इसको गलाई देंगे। साइड में स्ट्रेट रखना है। अब इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए हमने कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे लगा लेंगे ये इलास्टिक, जो कि मैंने लिया है 9 इंचेस। तो अब हमें इसको खींच के सिलाई लगानी है, खींचते हुए सिलाई लगानी है। इस पर नीचे डबल फोल्ड करके सिलाई लगानी है। तो ये देखिए हम सिलाई लगा रहे हैं। मैंने फोल्ड करते हुए सिलाई लगा रही हूँ। अब हमें स्ट्रेट मार्क करना है, निशान लगा लेना है जिससे कि स्ट्रेट आए एकदम। तो हम इसको सिलाई लगाएंगे खींचते हुए। दूसरी साइड भी हम ऐसी ही सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगी स्लीव्स। तो सेम हम दोनों स्लीव्स को रेडी कर लेंगे। अब हम स्लीव्स को अटैच करेंगे।
अब हमें इसको सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अटैच कर ली है स्लीव्स। अब हम दोनों साइड में सिलाई लगाएंगे, फिटिंग करेंगे। तो ये देखिए, फिटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा ये। अब हम नीचे बॉटम फ्रिल्स लगाएंगे। फ्रिल्स की लेंथ मैंने ली है 8.5 इंचेस विथ 3 मीटर्स हैं। तो ये देखिए, अब हम नीचे की साइड प्लेट देते हुए सिलाई लगानी है। तो ये देखिए, मैं जैसे बता रही हूँ आपको, सेम एज it is वैसे ही करना है। तो अब हम सिलाई लगा लेंगे पूरे बॉटम को। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सिलाई लगा लिया। सिलाई लगाने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो अब हम लेंगे बटन्स के लिए पट्टी, जो कि फ्रंट साइड लगेगी। इसकी विड्थ है 4 इंचेस। अब हम इस पट्टी को फ्रंट साइड रखते हुए सिलाई लगाएंगे। फर्स्ट हम एक साइड लगाएंगे सिलाई। तो ये देखिए, एक साइड सिलाई लगानी है हमें राउंड, और फिर फोल्ड करते हुए हमें एक और सिलाई लगानी है। तो ये देखिए, मैंने पूरी सिलाई लगा ली है, पट्टी की पूरी सिलाई लगाई है। और अब हम इसमें बटन्स लगाएंगे। देखिए, मैंने बटन्स लगा रही हूँ। तो इसका फाइनल लुक है। So guys, this is final look. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, पसंद आए, तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। Thanks for watching.